कुछ बेतुकी बातों को छोड़ दें तो हाँ, ये सीरीज़ आप थोड़ी बहुत इंजॉय कर पाओगे। मैंने थोड़ी बहुत कहा, मैंने बहुत ज़्यादा नहीं कहा। नमस्कार दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ Hundred वेब सीरीज़ की, जिसे Disney plus Hotstar V I P, बहुत लंबा नाम है, इसके इस प्लेटफॉर्म पर रिलीज़ किया गया है। इसके अंदर कास्ट है Lara Dutta as A C P Saumya Singh, Karan Wahi as Manohar Dahiya of Maddy, इसका शॉर्ट नेम है, Rinku Rajguru as Netra Patil. Rinku Rajguru इससे पहले सराट एक मराठी मूवी है, उसमें वो आ चुकी हैं। ये ऑनलाइन के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे, यानी ऑनलाइन क्या एक आप कहें कि वेब सीरीज़ में उनका ये फर्स्ट डेब्यू कह सकते हैं, फर्स्ट सीरीज़ है उनकी। कहानी शुरू होती है नेत्रा पाटिल से, जो जनसंख्या विभाग में एक गवर्नमेंट एम्प्लॉई है और बहुत ही सिंपल साधारण सी जीवन वो जी रही है, अपने परिवार के साथ रहती है। माँ का देहांत हो चुका है, अपने पिता, अपने भाई और अपने दादा के साथ वो वहाँ पे रहती है और वही सबका वहाँ पे उसने अपने परिवार का मतलब बोझ अपने कंधों पे ले रखा है, यानी वही कमाने वाली इकलौती, सबकी चीज़ों का ध्यान वही रखती है। और इस मूव इसमें जैसे वेब सीरीज़ में दिखाया गया है, जो नेत्रा के जो पिता हैं वो नेत्रा की उसकी तबीयत अगर ख़राब हो तब भी वो उसकी परवाह नहीं करते, सिर्फ और सिर्फ उनको टीवी देखना होता है। वो सब के सब अपने अपनी मतलब कि नेत्रा के ऊपर ही डिपेंडेंट है, चाहे वो भाई हो, चाहे वो दादा हो, चाहे वो पिता हो, सारे के सारे। नेत्रा को एक दिन पता चलता है उसे ब्रेन ट्यूमर है, उसे कैंसर है, जिसे डॉक्टर कहता है उसके पास सिर्फ सौ दिन ही बचे हैं, इसलिए इसी सीरीज़ का नाम Hundred रखा गया है, सौ दिन ही इसके पास बचे हैं। तो अब ये सोचती है कि इस सौ दिन को क्यों ना वो जिया जाए। पहले तो बहुत उदास होती है, लेकिन बाद में इस, इसका मानना होता है कि ये सौ ही दिन बचे हैं तो क्यों ना वो इसे जी ले। <laughs> तो वो पब में जाती है, दारू पीती है। दूसरी तरफ एक करेक्टर दिखाया गया है सौम्या सौम्या सिंह का, ए सी पी सौम्या सिंह, जिसे इस बात से दिक्कत है क्योंकि उसे आ, काम करने से रोका जाता है, पुलिस का काम करने से रोका जाता है, और उसे रोक कौन रहा है, सारे के सारे आदमी। उसे ऐसे आइटम गर्ल की तरह प्रेजेंट किया जाता है, कहीं पर भी ले जाना उसे फंक्शन में ले के चले जाते हैं, उसे काम करने से रोक दिया जाता है जबकि वो काम करना चाहती है। और इस सीरीज़ में दिखाया गया है कि आदमी से एक इवन छोटा सा केस भी सोल्व नहीं होता, और वो सोल्व इसलिए भी नहीं करता क्योंकि उसे पब्लिसिटी चाहिए, तो अच्छा बड़ा केस वो लेके आना चाहता है। वो उसी के डिपार्टमेंट के लोग अगर उस केस में मतलब कोई अगर गलत काम कर रहा है तो उसका नाम बाहर नहीं लेके आते, उसे छुपा के रखते हैं, वो केस वहीं क्लोज कर देते हैं। तो ऐसा कुछ दिखाया गया है। तो यार अभिव्यक्ति की आज़ादी है, कुछ भी दिखा सकते हो। मैंने कहा ना स्टार्टिंग में, अगर आप कुछ एक बातों को इग्नोर कर दो तो शायद आप ये वेब सीरीज़ थोड़ी बहुत इंजॉय कर पाओ। और इधर सौम्या बार बार हमसे बात करती हुई एक तरीके से कैमरे से बात करती हुई भी नज़र आती है, पीछे से आवाज़ आती है कि कोई मेरे करेक्टर को जज करे तो मुझे घंटा फ़र्क नहीं पड़ता, मैं जैसी हूँ वैसी जीऊँगी। और इवन इसका अफेयर चल रहा होता है शादी होने के बावजूद भी इसका किसी मनोहर दहिया उर्फ मैडी मैडी के साथ इसका अफेयर चल रहा होता है जो इसका इन्फॉर्मर होता है। और अगर इसके पति की बात करें जिसको इस सीरीज़ में बहुत ऑनेस्ट दिखाया गया है, जब सौम्या ने कहा कि मुझे बच्चे नहीं चाहिए, मुझे फैमिली स्टार्ट नहीं करनी, तो उसके पति ने ये बात मान ली, बल्कि जबकि उसका पति चाहता था कि वो फैमिली स्टार्ट करे, अपनी इच्छा को मारकर भी सौम्या की खुशी के लिए उसके उस उसकी खुशी के लिए उसने ये बात स्वीकार कर ली। फिर भी पता नहीं ये अफेयर का चक्कर क्यों दिखाया गया है, क्या ये फ्रीडम या फेमिनिस्ट चीज़ को, आजकल तो कुछ चीज़ें ही समझ नहीं आती, क्या फेमिनिज्म है क्या फ्रीडम है। खैर ये जब भी करेक्टर आपके सामने आएगा तब आपको इससे चिड़ी होगी, मतलब नफरत सी हो जाएगी एक तरीके से, जो ए सी पी सौम्या सिंह ने जो एक किरदार वहाँ निभाया है। नेत्रा बाय चांस बार में ही जहाँ वो दारू पी रही होती है सौम्या से टकराती है, वहाँ मिलती है और अपने नशे में वो बताती है कि उसे कैंसर है, उसे सौ दिन ही है उसके पास, तो अब वो अपनी लाइफ खुल के जीना चाहती है। तो सौम्या उसका यूज़ करती है, अपने इन्फॉर्मर उसे बनाती है, उसे डिफ़िकल्ट टास्क करने का दे देती है, डेयरिंग टास्क करने को, और ये कहती है कि तुम्हारी लाइफ बहुत इंटरेस्टिंग हो जाएगी, एटलीस्ट तुम मर रही हो तो कुछ डेयरिंग करके जाओ, अपनी लाइफ को ऐसी फिल्म बना के जाओ। और सच कहूँगा कि इस सीरीज़ में आपका ध्यान सिर्फ और सिर्फ नेत्रा पाटिल के करेक्टर के ऊपर ही जाएगा, क्योंकि जो बिंदास तरीके से वो उन्होंने जो प्ले किया है बड़ा ही ज़बरदस्त लगा मुझे। वो जब भी आती हैं आपको वहाँ कॉमेडी ज़रूर मिलेगी, आपके चेहरे पे मुस्कान ज़रूर आएगी, लेकिन वो जब आएंगी स्क्रीन के ऊपर या फिर आप कहेंगे कि जब उनका सीन आता है तभी, वरना जब सौम्या सिंह का जो भी कोई सीन चल रहा होता है या उनकी बातें वहाँ चल रही होती हैं या वो सामने होती हैं स्क्रीन पे, तो मुझे नहीं लगता कि आप उस चीज़ को वो टॉलरेट भी कर पाओगे। एक तरीके से नेत्रा पाटिल के करेक्टर ने ही इस सीरीज़ को अपनी तरफ खींचा है। अब नेत्रा पाटिल नई इन्फॉर्मर बनती है सौम्या सिंह की, अब वो डेयरिंग टास्क कर रही है बिना डरे बिना झिझके नई चीज़ें कर रही है, जैसे इंटरेस्ट मज़ा आ रहा है क्योंकि उसे पता है कि उसके पास सौ दिन है, आ, कुछ एक दिन बचे हैं, जब भले यहाँ मर जाऊँ। किडनी का ऑपरेशन मतलब किडनी बेचने वालों को पकड़ना होता है तो अपनी किडनी बेचने के बहाने वहाँ चली जाती है ताकि सौम्या सौम्या ए एस पी सौम्या को बता दे कि हाँ यहाँ पे किडनी बेच रहे हैं, और इवन उसकी किडनी निकाल भी चुके होते हैं तब भी वो नहीं डरती है। फिर हॉस्पिटल में एक दिन सौम्या को पता चलता है कि नेत्रा को कोई भी कैंसर नहीं है, बस थायराइड है, उसकी वजह से उसे चक्कर आए थे। और जिस गवर्नमेंट हॉस्पिटल में उसने वो चेक कराया था उनके पास वर्कलोड बहुत होता है, उस वर्कलोड में उसकी रिपोर्ट चेंज हो गई थी, तो ऐसा होता रहता है कि वो गलत रिपोर्ट बता देते हैं। बावजूद इसके सौम्या को पता लग जाने के बाद कि नेत्रा को कुछ भी नहीं हुआ है, वो नेत्रा को नहीं बताती है। वो कहती है कि इसका इलाज है, तुम थोड़े दिन और ज़्यादा जी सकती हो, मतलब अपने सेल्फ के लिए यूज़ करना उसे तरीके से लालची दिखाया गया है वहाँ पे, कतई लालची औरत है। तो अब नेत्रा धीरे धीरे सौम्या के जाल में फंसती है, वो इतनी गहराई में चल जाती है कि वो जिससे प्यार करती है सौम्या के दबाव में आके उसके बारे में वो इन्फॉर्मेशन दे देती है, जिससे उसका बहुत नुकसान होता है, वो उसे छोड़ देता है। फिर नेत्रा को पता चलता है कि सौम्या को ये सब पता था कि उसे कैंसर नहीं है और उसने उसे ये बात छुपा के रखी ताकि वो ये चीज़ें करती रहे। तो एक तरीके से उसका प्यार जाता है, उसका विश्वास टूटता है। उधर सौम्या के पति यानी परवीन, उन उसको पता चलता है कि सौम्या का एक मैडी नाम के एक लड़के से अफेयर चल रहा है और यहाँ पे ये सीरीज़ ख़त्म हो जाती है। देखो सीज़न वन मुझे लगता है कि इसके बाद सीज़न टू आएगा, अगर आएगा तो बेशक इसको देखना चाहूँगा कि अब क्या हो रहा है। अब मेन बात करें कि क्या आप इंजॉय कर पाओगे इस सीरीज़ को? हाँ, आप इंजॉय कर पाओगे, लेकिन उतनी ज़्यादा नहीं कर पाओगे, क्योंकि एक करैक्टर जिसको देख के आपको एक घिन या फिर एक नफ़रत सी आएगी, एक वही करैक्टर आपके सामने होगा, जब भी वो आएगी तो आपको जब भी वो आएगी तो आपको एक खुशी महसूस होगी। तो तो अलग अलग चीज़ें हो जाती हैं, कि एक नफ़रत वाला बीच में आ रहा है, फिर आप एकदम से खुशी वाली वो चीज़ आ रही है। तो मुझे लगता है कि उस जो कड़वाहट है उसकी वजह से थोड़ा सा इसका जायका ख़राब हो गया है। खैर, अगर मुझे नहीं समझ आ रहा था कि अगर वो ना भी होते, उसको थोड़ा सा और अच्छे से दिखाया होता तो शायद और बेटर हो सकती थी, उसे और कॉमेडियन वे में भी दिखाया जा सकता था। वैसे कुछ चीज़ें जैसे कि इस सीरीज़ को थोड़ा छोटा भी किया जा सकता था, और एज़ यूजुअल फेमिनिज्म का वही चीज़ कि हर मर्द गलत है, हर मर्द घटिया है, तो इसमें भी कुछ चीज़ें वही हैं। तो मैंने कहा ना, कुछ एक चीज़ों को आपको इग्नोर करना पड़ेगा, झेलना तो पड़ेगा ना यार। आखिर जो हम फेमिनिस्ट जो हैं <laughs> मेरी तरफ से इस सीरीज़ को मैं देना चाहूँगा five point five out of ten star. अगर आप लोगों ने ये सीरीज़ देखी है तो प्लीज़ कमेंट करके मुझे भी बताएं कि आपके विचार क्या हैं, आपके सुविचार मैं ज़रूर जानना चाहूँगा। बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।